नमस्कार दोस्तों घर पर रहें सुरक्षित रहें आप अपने घर पर रहकर योगा भ्यास प्राणायाम या अन्य कोई आसन या किसी भी प्रकार का कोई भी एक्सेसाइज अवश्चे करें कोरोना जैसी महामारी से लड़ने के लिए अपने सरीर का अवश्च ध्यान रखें अपने सरीर की इम्मिनिटी पावर को बनाए रखें अनावश्चक रूप से घर से बाहर ना निकलें बीच बीच में अपने हातों को सावन से लगातार 30 सेकिंड तक धोएं हमेशा मास्क लगाएं और मास्क लगाने के लिए वीडीयो में दिखाया गया यह तरीका अपनाएं मास्क को हमेशा डोरी से पकड़ें बीच में से मास्क को कभी भी ना चुएं अगर आपने किसी वस्तों को छुआ है तो अपने हाथ सेनेटाइज करना ना भूलें यह बेहत जरूरी है कभी भी खांसते या छीकते समय अपने बाजू को मोड कर ऐसा करें या आपके पास कोई रुमाल या कपड़ा है तो उसका अपयोग करें अनावस्चक रूप से अपने आख, नाख, कान, मुहूं या चेहरे के किसी भी हिस्से को न चूएं यह खतरनाख हो सकता है ऐसा करने के लिए सबसे बहले अपने हाथों को सैनेटाइज अवस्च्छ कर लें बाहर जाते समय अपने वाहनों को भी सेनिटाइज कर लेए ताकि आपकी सुरक्षा सुनिश्चित रहे सावधानी में ही बचाव है कभी भी public place में जाते समय मासक अवस्चे लगाएं बिना मासक लगाए public place में बिल्कुल ना जाएं बहुत ही जरूरी हो तभी घर से बाहर निकलें अनावश्यक ग्रूप से बाहर ना जाएं अगर आप शॉपिंग के लिए बाहर जाते हैं तो भी मास्क अवश्य लगा कर जाएं यहें आपकी सुरक्षा के लिए बेहत जरूरी है सुरक्षित रहें, सतर्क रहें अगर हो सके तो हाथों में गलब्स या दस्ताने अवश्य पहन कर जाएं ताकि आप किसी भी वस्तो को चूने पर सुरक्षित रहें अगर आप किसी वस्तो या किसी सर्फेस को चूते हैं तो उसके बाद अपने हाथों को सेनेटाइज अवश्य कर लें यह आपकी सुरक्षा के लिए बेहत जरूरी है आपकी सावधानी ही आपका बचाव है अपने साथ साथ अपने आस पास भी सफाई रखें सावधान रहें सुरक्षित रहें अगर आप अपना मोबाइल या लैपडॉब या कोई भी अन्योपकरण किसी स्थान पर रख देते हैं तो उसे वापस उप्योग में लाने से पहले सेनेटाइज अवस्षे कर लें यह आपकी सुरक्षा के लिए बेहत जरूरी है आपकी सुरक्षा आपके और आपके परिवार के लिए बेहत जरूरी है कोरोना जैसी महामारी में किसी भी प्रकार की लापरवाही ना बढ़ते हैं घर पर रहें सुरक्षित रहें